बीते दिनों से बिहार में सियासी घमासान जारी है। वहीं आपको बता दें कि अब इस सियासी घमासान के बीच केंद्रीय मंत्री और बेगूसराय से सांसद Giriraj Singh ने एक बार फिर से बिहार की महागठबंधन सरकार पर बड़ा दावा किया है और उन्होंने कहा है कि कभी भी नीतीश सरकार गिर सकती है। वहीं Tejashwi Yadav को लेकर के उन्होंने कहा कि Tejashwi Yadav कभी भी मुख्यमंत्री बन सकते हैं, क्योंकि अब Nitish कुमार राजद सुप्रीमो Lalu Yadav के चक्रव्यूह में बुरी तरह से फंस चुके हैं। अब तो Nitish कुमार के सीएम रहने पर भी सवाल खड़े हो रहे हैं। इसके साथ ही बीजेपी सांसद Giriraj Singh ने कहा कि बिहार में नीतीश सरकार संतरे की तरह है, जो ऊपर से ठीक ठाक लग रही है और भीतर से फांक फांक हो चुकी है। Nitish कुमार ने एक बार ललन सिंह को हटाकर पार्टी की तो लुटिया बचा ली, लेकिन Lalu Yadav के चक्रव्यूह में वो पूरी तरह से फंस चुके हैं।
देखिए, अभी बिहार में जो सरकार Nitish कुमार की है वो संतरे की तरह है, ऊपर से ठीक ठाक लग रहा है, भीतर से फांक फांक है। Nitish कुमार जी एक बार तो ललन सिंह को हटा करके अपनी लुटिया बचा लिया पार्टी की, लेकिन Lalu Yadav के चक्रव्यूह में पूरे तरह से फंस चुके हैं। Lalu Yadav जी उनके विधायकों को अपने संपर्क में ही नहीं बल्कि किसी भी दिन उनकी सरकार गिर सकती है और Tejashwi Yadav मुख्यमंत्री हो सकते हैं, इसको कोई नहीं टाल सकता। अगर Nitish कुमार इसको बचा लें तो समझेंगे कि Nitish कुमार के सामने कोई ऑप्शन भी नहीं दिख रहा है। इसीलिए मैं कह रहा हूं कि Nitish कुमार लालू जी के पूरे चक्रव्यूह में फंस चुके हैं।
पीएम मटेरियल कहने वाले आज।
देखिए, पीएम मटेरियल ये सब तो पार्टी के कार्यकर्ता या समर्थक या विधायक कहते हैं, लेकिन अब तो सीएम मटेरियल पर ही प्रश्न चिन्ह लग गया है कि सीएम मटेरियल रख पाएंगे कि नहीं।
वहीं आपको बता दें कि ऐसा माना जा रहा है कि JDU से ललन सिंह की विदाई राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव से बढ़ती हुई नज़दीकियों के चलते हुई है। चर्चा इस बात की भी है कि इंडिया गठबंधन पर दबाव डालने के लिए वो पार्टी की कमान अपने हाथों में चाहते थे, लेकिन फिलहाल बिहार में महागठबंधन सरकार को लेकर के चर्चाओं का बाजार पूरी तरह से गर्म है और बीजेपी नेता भी अब नए नए दावे कर रहे हैं। इसी बीच अब देखना होगा कि Nitish कुमार के अध्यक्ष बनने के बाद क्या कुछ फैसले लिए जाते हैं। फिलहाल इस खबर में इतना ही। बाकी तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए inkhabar के साथ।